तो एक कोस्चन काफी स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे हैं कि सर जो इसरो URSC है भाई UR Rao Satellite Center इसके exam center चूज करने की जो link है वो official website पर कब तक publish की जाएगी ठीक है तो इसी के recording आज मैंने ये वीडियो बनाया है और वीडियो को पूरा देखिएगा भाई आपके बहुत से doubts इसमें clear होंगे ठीक है और जो भी मेरे भाई नया विजिट कर रहा है चैनल पर या पहली बार वीडियो को देख रहा है वो चैनल को subscribe करके रखना क्योंकि बहुत सारी updates जो है इस चैनल पर आपको देखने मिलेंगी तो आज का जो हमारा फ्रेंट्स टॉपिक है कि इस दो यूरेसी की यहां पर center choose करने की link की जो है यह कब तक activate की जाएगी इसके official website पर ठीक है तो भाई देखो इसकी अभी भी department से कोई अधिकारिक सूचना नहीं है कि भाई यह कब तक activate करेंगे लेकिन इन्होंने exam date को यहां पर clear कर दिया था और उसका मैंने वीडियो बनाया भी था जैसे ही इसका update आया था यहां पर clearly बता रहा है कि भाई September या October तक जो है आपका यहां पर exam conduct करा लिया जाएगा अब यह exam सितंबर में होगा या October में होगा इसका इन्होंने confirm नहीं बताया है लेकिन सितंबर तक आपका exam conduct करा लिया जाएगा ठीक है तो एक अनुमानित चीजें लेकर हम चलते हैं कि भाई आपका center choose कब तक हो पाएगा ठीक है तो यहां पर अगर हम चलें तो देखो भाई आज से लगबग 10 दिन के अंदर अगर यहां पर मैं बताता हूँ कि भाई यदि आपका exam सितंबर में department conduct कराता है तो आज से लगबग 10 दिन के अंदर आपको कभी भी जो है इसके official website पर link activate देखने मिल जाएगी ठीक है जो center choose करने की है अगर आपका exam सितंबर में होता है लगबग उसके लिए आपको 5 से 6 दिन का समय दिया जाएगा या जादा भी दे सकते हैं वो 10 दिन का भी दे सकते हैं वैसे मेरे according है भाई 5 से 6 दिन का आपको यहां पर exam center चूज कर लेते हैं ठीक है तो आपको लगबग exam center चूज करने के बाद जो है यहां पर फिर आपका ल भी भी एक्जाम हूँ आप जानते हैं एडमिट कार्ट लगबग एक्जाम के 20 से 25 दिन पहले यहां पर ओफिसियल वेब साइट पर जारी किया जाता है ठीक है तो अगर मैं मानूं तो अगर इस 10 दिन के भीतर आपका यहां पर सेंटर चूज करने का उपसन आता है तो उसके लगबग अब देखो भाई उसकी डेट लगबग मतलब 5 से 6 दिन तक आपका यहां पर एक्जाम सेंटर चूज करने का यहां पर ऑपसन रहेगा देन उसके बाद 15 से 20 दिन बाद जो है आपका यहां पर जो एडमिट कार्ट को पब्लिस कर दिया जाएगा देन उसके बाद जो है यहां पर आपका जो एडमिट कार्ड में डेट होगी वो लगबग 20 से 25 दिन के बाद की यहां पर एक्जाम डेट आपकी होगी तो इसके अगर माने तो भाई अगर सिप्तिम्बर में आपका एक्जाम होता है तो इसी मन्त के इन 10 दिनों के भीतर जो है आपके यहां पर सेंटर चूज करने की जो लिंक है ऑफिसल वेबसाइट पर पब्लिस हो जाएगी और अगर ऑक्टॉमबर तक आपका एक्जाम जाता है तो भाई कहीं न कहीं आपको इस मन्त के एंड वीक या इस मन्त के थर्ड वीक तक जो है आपको यहां पर सेंटर चूज करने का आपके एक्जाम डेट के बीच कितने टाइम कर लगबग आप जानते हैं कि जब एडमिट कार्ड जारी करता है तो उसके लगबग 20-25 दिन बाद ही आपका एक्जाम डेट यहां पर अनौंट होता है कि इस दिन आपका एक्जाम है ठीक है उसमें ऐसा नहीं कि आपका पेसेंस रखें और यहां पर आपकी लिंक ओपन हो जाएगी अगर आपका एक्जाम सेप्टेंबर में होता है तो यह 10 दिन और इंतिजार करें यह 10 दिन के भीतर आपको कोई ना कोई अपडेट इस दो के ओफिसियल वेबसाइट पर मिल जाएगी ठीक हो जैसे ही इसकी के साथ बने रहें चैनल के साथ बने रहें टेक क्या जैहन बंदे मात्रम एंड बाव